नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं S P N nine news और मैं हूं आपके साथ नैन्सी सेठी। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के नतीजों से काफी ज्यादा ही आहत पहुंची है कांग्रेस पार्टी को। कांग्रेस ने ये एक बारी को भी नहीं सोचा था कि जिस तरीके से देश की जनता उनसे रूठ चुकी है, कई राज्यों में यहाँ पर खाते भी नहीं खुले हैं। अगर हम राजस्थान की बात करें, पंजाब की बात करें, तो यहाँ इन राज्यों में कांग्रेस शून्य पर रही, यानी कि यहाँ पर जनता कांग्रेस पर विश्वास कर ही नहीं रही थी। दिल्ली की सातों सीटें भाजपा के खेमे में आई और जिस प्रचंड जीत के साथ नरेंद्र मोदी ने अपने शपथ ग्रहण के दौरान एक बार फिर से प्रधानमंत्री बनने की शपथ को लिया, ये यकीनन ही विपक्षी खेमे में एक घमासान युद्ध को पनप रहा है और कहीं ना कहीं ये एक हलचल भी मचा रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि तेईस मई को जब ये फैसला सामने आया कि देश की जनता ने नरेंद्र मोदी को चुना है, भाजपा सरकार को चुना है, तो उसी शाम को Rahul Gandhi ने अपने अध्यक्ष पद के लिए यहां पर इस्तीफे का ऐलान कर दिया। कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष Rahul Gandhi, जिसे लेकर Rahul Gandhi ने साफ कह दिया कि अब वो इस पद को नहीं संभालेंगे। हालांकि जब ये फैसला किया गया तब वो अपना खुद इस्तीफा अपनी मम्मी सोनिया गांधी के पास लेके गए और अपनी मां सोनिया गांधी ने जब वो इस्तीफा लेके गए तो सोनिया गांधी ने उस इस्तीफे को मंजूरी नहीं दी और उसके बाद तुरंत ही सी डब्ल्यू सी की मीटिंग रखी गई। हालांकि यहां पर इतना कुछ हो गया, मगर Rahul Gandhi अपनी जिद पर अड़े हुए हैं। Rahul Gandhi लगातार जो है अध्यक्ष पद के लिए यहां पर साफ कह चुके हैं कि सिर्फ और सिर्फ एक महीने का समय है कांग्रेस पार्टी के पास, कोई विकल्प ढूंढ कर लेकर आए जिसे वो अपना पद छोड़ देंगे। आपको एक और चीज बता देते हैं। दरअसल आपको बता दें कि यहाँ पर Rahul Gandhi ने अपने Twitter हैंडल पर भी अभी भी अध्यक्ष पद का ही जो पद उनको मिला हुआ है वो लिखा हुआ है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एक महीने के लिए Rahul Gandhi ने साफ कह दिया है अगर कांग्रेस पार्टी जो है अपना विकल्प नहीं ढूंढेंगी तो वो ये पद से इस्तीफा फिर दे देंगे और फिर वो ये पद नहीं संभालेंगे। साफ तौर पर Rahul Gandhi कह चुके हैं कि वो ये पद छोड़ेंगे, मगर कांग्रेस पार्टी का साथ वो हमेशा देंगे। अब ऐसे में नया अध्यक्ष कौन होगा? दरअसल बीते दौरान सचिन पायलट को लेकर नए अध्यक्ष पर चर्चा की जा रही थी, मगर अब कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा हो सकती है कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष। ऐसे तमाम सोशल मीडिया पर कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि राहुल अपनी जिद पर अड़ गए हैं, राहुल नहीं छोड़ेंगे, जहां पर बीते दौरान ये खबरें आ रही थी कि Rahul Gandhi शायद इस्तीफा ना दे, मगर एक अगर आपको करीबी सूत्र की बताए तो करीबी सूत्र ने साफ कह दिया है, अगर राहुल किसी जिद को पकड़ लेते हैं, अगर राहुल किसी जिद पर अड़ जाते हैं तो वो वो काम जरूर करते हैं। अब ऐसे में अध्यक्ष पद को छोड़ना Rahul Gandhi साफ कह चुके हैं, सिर्फ एक महीने का समय है और ये खबर काफी ज्यादा ही सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है कि प्रियंका गांधी अब एक नई यहाँ पर महासचिव के बाद वो अब अध्यक्ष बन सकती है। क्या है पूरी खबर, आप देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। लोकसभा चुनावों में कांग्रेस को मिली बुरी हार के बाद Rahul Gandhi अपने इस्तीफे पर अड़े हुए हैं। अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना चाहते हैं Rahul Gandhi. तेईस मई को नतीजों के बाद उन्होंने ये ऐलान कर दिया था। हालांकि तमाम यहां पर कोशिशें की जा रही हैं कि राहुल इस्तीफा ना दे। तमाम कांग्रेस पार्टी के नेता, बहन प्रियंका गांधी, खुद सोनिया गांधी और अशोक गहलोत, पार्टी के तमाम बड़े दिग्गज नेता जो हैं वो यहाँ पर यही प्रार्थना कर रहे हैं, वो यहाँ पर यही चीजों की उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि राहुल अपना इस्तीफा ना दे। अब ऐसे में Rahul Gandhi इस बात पर अड़ चुके हैं कि वो इस्तीफा जरूर देंगे, क्योंकि राहुल ने साफ तौर पर कह दिया है कि सिर्फ और सिर्फ एक महीने का समय वो कांग्रेस पार्टी को देंगे ताकि वो अपना विकल्प ढूंढ ले। Rahul Gandhi ने सी डब्ल्यू सी की मीटिंग के तहत भी तमाम कार्यकर्ताओं पर तमाम निशाने भी साधे। अशोक गहलोत से लेकर कमलनाथ, चिदम्बरम जैसे नेताओं के बेटे रिश्तेदारों को टिकट दिलाने की जिद कर रहे थे और ये जिद मानी गई तो हम चुनाव हार गए, यहाँ पर Rahul Gandhi ने साफ तौर पर कहा। दरअसल आपको बता दें कि अशोक गहलोत ने राजस्थान में कुल एक सौ तीस रैलियां और रोड शो किया। इसमें से तिरानवे सभाएं जोधपुर में की। जोधपुर से कांग्रेस ने गहलोत के बेटे वैभव को टिकट दिया था। पार्टी राज्य की सभी पच्चीस सीटों पर चुनाव हार गई है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपने पारंपरिक लोकसभा सीट छिंदवाड़ा से बेटे नकुलनाथ को मैदान में उतारा था। कांग्रेस इस सीट से चुनाव जीत गई। हालांकि यहां पर कांग्रेस को तो बहुत ही कम सीटों पर जीत हासिल हुई है। वहीं अध्यक्ष पद को लेकर जिस तरीके से यहां पर अब Rahul Gandhi अड़ गए हैं, अध्यक्ष पद को लेकर जिस तरीके से अब Rahul Gandhi ने ये जिद को पकड़ लिया है कि वो अब ये पद छोड़ देंगे, तो ऐसे में कौन होगा कांग्रेस का नया अध्यक्ष, ये सवाल यहाँ पर अब उठने लगा है। पहले ये सवाल उठ रहा था कि कांग्रेस का नया अध्यक्ष होगा राजस्थान का उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट। जी हाँ, सचिन पायलट को अध्यक्ष पद के लिए यहाँ पर तमाम नाम सामने आ रहे थे, मगर राजस्थान के मुख्यमंत्री के पद पर अब सचिन पायलट को रखा जाएगा और अशोक गहलोत को उस पद से हटा दिया जाएगा, क्योंकि प्रियंका गांधी और Rahul Gandhi अशोक गहलोत के अपने बेटे को लेकर टिकट दिलाने के बाद भी इस हार को लेकर काफी ज्यादा निराश और नाराज भी हैं। अब ऐसे में कहीं ना कहीं कौन होगा कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष? अब ऐसे में कहा यह जा रहा है कि कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी होगी कांग्रेस की नई अध्यक्ष, क्योंकि प्रियंका गांधी को चुनावों के दौरान जिस उम्मीद से लेकर आया गया था, हालांकि जीत ना हुई हूं, मगर मेहनत प्रियंका गांधी ने जीत तोड़ से की। महिलाओं की समस्या को सुनना, बेरोजगारी से लेकर तमाम ऐसे मुद्दों पर प्रियंका गांधी ने अमेठी जाकर भी बात की थी। वहीं कहा यही जा रहा है कि कांग्रेस का नया अध्यक्ष अगर Rahul Gandhi अब जिद पर अड़ गए हैं तो प्रियंका गांधी ही होगी जो कांग्रेस का अध्यक्ष पद संभालेगी। हालांकि देखना होगा कि जो तमाम मीटिंग आने वाले दौरान में होगी, क्या इस मीटिंग में प्रियंका गांधी ये पद को स्वीकारती है, क्या प्रियंका गांधी ही अध्यक्ष बनेंगी या फिर कोई नया चेहरा कांग्रेस से सामने आएगा।